सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सौगत है हमारे यूटीब चैनल पे तो आज हम आपके लिए एक जबर्दस वीडियो लेके आए हैं ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होगा और आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा तो वीडियो को अंतक देखें और इनके च यूमन राइट्स कोट अंकोट हूमन राइट्स की जो मिनिस्टर शीरी मजारी हैं वो कहती हैं कि इंगलेंड में इंडोफाइल सिच्वेशन बहुत है याई इंडिया के लिए फेवरेबल सिच्वेशन बहुत है इस सब पर बात चीत होगी चाने किया फॉर्म के रुह पाक्सान में उसकी एक बहुती दिल रर्जा देने वाली वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करो हम इंड जा है इंड आपके साथ कर दो कर दो आपने ये वीडियो क्लिप देखी और भी मैंने पीछे परीचे कराया मैं वेल्कम करता हूँ स्वागत करता हूँ मेजर गोर आरिया जीग वेल्कम सर्व आपने वक्त निकाला हम बहुत शुकर गुजार होते हैं आप हमें वक्त देते हैं ये बहुती डुक बरी गटना है और कोई नई गटना नहीं है सर जैसा मैंने अभी पीछे कहा बदकिस्मती से ये आए दिन का वाक्या है खुद एमनिस्टी का कहना है कि पाकिस्तान में एक हजार से जाएद हिंदू सिख क्रिस्चन बच्चियों को खास पर हिंदू बच्चियों को फोर्सफली कनवर्ट किया जाता है और उनके साथ सुल्म होता है तो ये जो अभी रीसेट वाक्या है जो जगम हमारे बरते ही नहीं है वो फिर ये हुआ तो आपका क्या इस पर रेक्शन है क्या कमेंटरी है आपकी पाकिस्तान से इसका पूरी तरीके से हिसाब लिया जाएगा अगर कोई ये सोचता है कि ये दंदनाते हुए जैसे चलते रहते हैं ये मंदिर तोड़ा ये तोड़ा ये सब ये चलेगा नहीं इनका अगर इनको ये लग रहा है कि हमारी सरकार ने हम लोगों ने इस चीज़ से बिलकुल नजरें फेर ली हैं हम पाकिस्तान की तरह ये इमरान खान की तरह हमारे प्राइम अगर के नहीं मारते एब्सलोटली नॉट ये सब हम लोग ड्रामा नहीं करते यह बड़ी बड़ी बात है ना मॉला जट टाइप की पाकिस्तानीएं को ठीक है कि इसका दाम जो है न ताहिर सहर सब्सक्राइब कर सकते हूं। बहुत गहरा है इसका दाम और उनको भी समझ में नहीं होता है क्योंकि वह एक आद्मी अपनी इसमें होता है नहीं होता है अपने. इस इन इस ओन वर्ल्ड किसाब मैं तो मैं कर सकता हूं कुछ भी कर सकता हूं 97% मुसलिम है 95, 96, 97% मुसलिम तो उनको लगता है कि यह कुछ भी कर सकते हैं ऐसा नहीं है इनको अभी FATF की मार सर ठेक है इनको और इतनी मारें पढ़ेंगी कि सर यह भूल जाएंगे कि क्या मंदर से इनको याद नहीं रहाएगा इनकी मेमृरी लॉस हो जाएगी उर इंडिया जब मारे का हमारी जो लाटि है इंडियन्स की लाटि है वहारी लाटि आवाज नहीं करती पर जब पढ़ती है तो कमर तोड़ देती है इनसान की, पाकिस्तान की कमर तूटेगी, इन लोगों ने बहुत, जिसको कहते हैं सर कि जो जल्म है न सर, इस हद तक इन लोगों ने आगे बढ़ा दिया, हजार से जादा जो लड़कियां आपने इसा ही बात बूली कि जो उन्ह और मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से पाकिस्तान इसाब देगा, इंडिया विल इंशॉर दाट पाकिस्तान से सवाल पूछा जाएगा, इंडिया विल इंशॉर कि नाम गाली बन जाए, हम इनको, जिसको कहते है ना, हमें कोई हत्यार नहीं चलाने की जरूँत सर, हमें क कोई बं मारने की जरूँत नहीं, हमें कत्लोगारत करने की जरूँत नहीं, टेर्रोरिजम, वरिजम, कुछ ही नहीं जरूँत, और ये जो भी कर रहे हैं सर, आप देखे का, और मैं ज्यादा लंबी चोड़ी बात नहीं कर आता है सब, मैं अगले 6 मेने की बात कर रहा हूँ आप अगले 6 मेने में देखिया का क्या होता है, ये तो छोटे से ट्रेंड पर पर परिशान हो गए ना, सैंक्शन पाकिस्तान, इतना कब परिशान होंगे, जब एक्चुली पाकिस्तान सैंक्शन हो जाएगा, economically, इनका GSP Plus का जो खेल है, इनके उपर जो और economic sanctions हैं, ये बिल अब ये लोग भागेंगे, कौन समुलक इनको पालेगा, आप देख लीजएगा, इनका बहुत बुरा हाल होने वारा और ज्यादा नहीं सर, मैं बात कर रहा हूं, December, January तक आप देखिएगा, इनके साथ क्या क्या होता है, इंडिया ने पूरी तरीके से मन बना लिया है, और जो भी सर इनके लाहर वाले एंकर जो बोलते रहते हैं टीवी पे, कि हम ये कर देंगे, ये साजिश हो रही, इनको, ये सब भागेंगे सर, ये सब भागेंगे हैं भी देखिएगा, इनके वहां, अब आप देख लीजए पाकिस्तान को कितने बिलियन डॉलर्स रिटर्न कर में अचा IMF के पास पैसा कहां से आता है IMF टैक्स तो कलेक्ट नहीं करता कोई मुल्क देता है उनको पैसा IMF को तभी IMF के पास पैसा आता है अब आप ये सोचिए कि IMF जब पाकिस्तान को देता है पैसे ठीक है तो कौन-कौन से ऐसे मुल्क है जो इनकी बहां मरोड सकते हैं अब इसमें हम और चाईना एक है सबस्के हम पाकिस्तान की बहां मरोड़ै और चाएना मरोड़ै दर्द तो पाकिस्तान को ही होगा चिखें तो पाकिस्तान की निकलेंगी ठीक हो कि एस ओर sąpants के तो ये जो भी कर लें इनका मैं बता रहा हूं एक-एक मंदिर तूथने का एक एक हिंदू, जो सिख है, जो इसाई लड़की है, जिसका धर्म परिवर्तन करा है, जिसका रेप कुआ है, एक एक बच्ची का जवाब लिया जाएगा, सर आप देख लिए, अगरी छे मैने में, इनकी चीखें निकलने वाली हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, यह मेरी गारेट कि इसने ऐसी हवा में तुर्रा मार दिया था, मैं आपको बताओंगा कहा का से चीखें निकलेंगे इनकी, अब बहुत बड़ी प्रेडिक्शन कर रहे हैं, जिसमें आप कह रहे हैं, जो आफकोर्स अगस्ट 12 है, और यह वो डेट है, जो भारत के बटवारे की डेट भी बन कर रहे हैं, और यह बहुत बड़ी प्रेडिक्शन है, मकर पाकिसान के प्राइम निस्टर इमरान खान तो कंडेम कर रहे हैं, और कह रहे हैं कि हम बहुत सकती से निप्टेंगे जिनने मंदर तोड़ा, तो आप क्या उसको कोई कास्मेटिक ले लेते हैं, या वो जो आप प पता है कि ये सिच्वेशन बहुत खराब हो जाएगी, वो दुनिया को जचतला रहे हैं कि हम बहुत ख्याल कर रहे हैं, या कोई लगता है कि उनका माइन चेंज हो रहा है, और वाकिए वो दिल से बात करते हैं, तैर सब ऐसा मैं प्रेडिक्शन नहीं कर रहा, मैं आपको प प्रेडिक्शन है, ठीक है, और हम लोग कई सारे ऐसे लोग हैं, कुछ सरकार में हैं, कुछ सरकार में नहीं है, कुछ बाहर है, कुछ बिसनसमेन हैं, सब लोग है, और सब लोगों ने, मतलब जिसकी जितनी अवकाद, मेरी कम है, किसी की जादा है, पाकिस्तान की चीख निक तो कोई भी इम्रान खान को सीरिस्टी नहीं लेता हूँ उन्होंने क्या बोला कि स्पोर्ट्स में मेरी ट्रिपल पी एच्टी है ऐसा तो परदान मंत्री है पाकिस्तान के सब कुछ भी बोल देता है ठीक है दूसरी चीज है कि यह सब चीज है रोकना इतना मुश्किल नहीं ह अब अब देखिए यह एक आठ या नौ साल का बच्चा कुछ कहता है जिसको होश ही नहीं है आठ या नौ साल के बच्चे को क्या होश कि मैं हिंदू क्या मुसल्मान क्या हिंदू उसको नहीं पपैसर उसको नहीं पपैसर आपने मंदिर तोड़ दिया ठीक है आपने ये मं सकते ब्रॉज़े आपको जाएंटने के अदमी एपको पता लगना दीरे धीरे तीरे अपको बरिशाना गए सर इनका पूरा निप्तारा करना पो लेगा यह बहुत का बढ़ निकल गए आउट अव कंट्रोल इनके जो हमने गले से पक्ता प्त्ता क्या प्लई इनके तो काटन शुरू कर दिया सब्सक्राइब यह इसको रहा है, you have to put down, you have to put down that creature, and the way to do it is economic collapse of Pakistan, that is number one, sir, number two, Pakistan का नाम, sir, it will become synonymous with terrorism, sir, hundreds of millions of dollars, मैं आपके शो पे आज बता रहा हूं, गाज़े दौर पे, hundreds and millions of dollars, will be spent, are being spent, इनके जो दोस्त हैना, sir, इनके जो करी PSG, जो इनके बिरादर- इससामी मुल्क है, वो इन से अब, terrorism के बारे में बात करेंगे, और आप देखें का दो-ती महने में शूरू कर देंगे, इनके बिरादर- इससामी मुल्क मैं आज बोल रहाँ हम, आप देख लीजिएगा, लेट तोड़ के दिखाओ, हम चाहते है कि तो मंदिर तोड़ो सरा, हम भी देखते हैं कि vara जोर कितना है बाज़ों कादल में तरह, जाके मंदिर तोड़ के दिखो तरह इनकी जो सर ज्यादती और जल्म की जो हद है वो इतनी जरुवत सिदा और आठतर से बड़ा सोचना है कि हम यह कर देंगे और इसंक वहीं करते हैं सर इनके एरो΄ वही हैं गजनवी और गॉर्वुर्व chant इनके हेरोऄ वही हैं सर तो यह क्या करेंगे दिखिए, they will rape ये rape करेंगे क्योंकि गजनवी और गौरी ने वो ही काम करा था ये लूटेंगे, गजनवी और गौरी ने वो ही करा था ये सब कुछ डाका डाल के उठा के ले जाएंगे, गजनवी और गौरी ने ये ही करा था मंदर तोड़े थे है ना तो मैं पाकिस्तानी टीवी एंकर्स को देखता हूं जो कहते हैं कि साब वो सुमनात का मंदिर तोड़ दिया, जैसे पता नहीं को बहुत बड़ा तीर मार दिया होगा, सुमनात का मंदिर तोड़ दिया, सुमनात का मंदिर तोड़ दिया, ये सब, you know, they talk like that, they don't know कि कोई न बनाए रहे, एक लिस्ट बन रही और एक एक करके टिक लगेगा, सर, जब इंडियन अपना हिसाब करेगा, सर, तो पूरी पहले जेव से पूरा फर्रा निकालेगा, सर, वो, एक किलोमेटर लंबा और बोलेगा, हाँ बिटा, उनिस्तो से शुरू हो जाओ, इनका हिसाब ब हमानिटी, हेटर अगेंस क्रिस्टिंज, हेटर अगेंस हिंदू, सिक्स, जूज, एवरीबाडी, इस रिल्ली एस साथ सेट अफ एफियर्स, इस सारी इस सूरते हाल में आप बता रहे हैं, आप कहरे हैं ये प्रेडिक्शन नहीं है, आप उसका कोई हमें रफ सखाका भी दे पाकिस्तान के मिनिस्टर फवाद चौधरी, जो कोट अनकोट मैं कहूँगा, आपके दोस्त भी हैं, और मरे दोस्ते मानूं में कि वो बहुत आप से चड़ते हैं, जो हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, तो उसके साथ साथ मुईद यूसफ जो पाकिस्तान के नैशनल सेक् तो क्या आप यह कहना चाहते हैं कि वो जो भारत पे एक तरह का इल्जाम लगाते हैं कि भारत यह कर रहा है, तो आप तो कह रहे हैं कि हम इल्जाम ना लगाएं, हम तो ऐसा करेंगे, यह कैसे सिचुएशन को देखते हैं आप? नहीं, बिल्कुल आपने ताहिर साब आपने ठीक कर दे कि इनको क्या लगा कि इन्होंने कश्मीर में खून बाया, तो वो क्या वो राइट आफ हो गया, वो हमारे जो हजारों लोग गए इस दुनिया से, शहीद हो गए या वीर गती को परापत हो, क्या वो हम भूल गए, क पर्लिमेंट पर अटक सर, 1993 बंबलास, 26 ग्यारा और ऐसे कई सौ अटक्स करवाएं पाकिस्तान ने, हम सर भूले नहीं है, तो पाकिस्तान को बुरा नहीं मानना चाहिए, और पारत की तरफ उंगली नहीं उठानी चाहिए, जब पाकिस्तान के अंदर कुछ चीजें होती है मैं टेरिरिजम की बात नहीं कर रहा, मैं सैंक्शन की बात कर रहा हूँ, मैं एकोनॉमिक वारफेर की बात कर रहा हूँ, मैं इन्फोर्मेशन वारफेर की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान को बुरा नहीं मानना चाहिए, क्योंकि ये सूध समेथ सर, देखिये, हो सकता है कि में सूध हराम हो ठीक है सर, लोग कहते हैं इसलाम में सूध हराम है हो सकता है इसलाम में सूध हराम हो सर हमारे धरम में सूध हराम नहीं है हम तो लेते हैं सर सूध के साथ लेते हैं ये हमारा सिंपल सा फंडाए अरे साजिश क्या है भारत की बोला है लाल किले पर खड़े होके मोधी जी ने बोला है कि बल्टिस्तान और बलुचिस्तान की लोग मेरे साथ राप्ते में मेरे साथ संपर्क में आपने भी उस्पीच देखी होगी 15th August की जो मोधी जी ने बोला है अब फिर 15th August आने वाला है सर्थ 2-3 दिन मैं मैं आप से जी बात यह कहना चाहता हूं की पाकिस्तान को क्या लग रहा है सर यह हम लोग ऐसे इनों ने मोधी जी को क्या इवरान खान समझ रख रहा है या इनोंने क्या डोवाल साब को क्या मुईदी उसॉफ समझ रख रहा है लिए अधिर फिर इनको लगता है कि क्योंकि यह हलके हैं तो इसका मतलब है यह हवा में ऐसी पतंग उड़ा देते हैं तो सब लोग पतंग ऐसा नहीं है सर खालमे जो भी नेता कहेंगे कोई भी पाटी के सर्थ सोथ समझ के बड़े नाप तोल के हमारे हैं ऐसे बात करी जाती कि जिसको कावत था ना पुरानी कि हमारे जब लवस बोले जाते हैं सर तो ऐसे बोले जाते यह कि एसे किसी को कर्ज दे रहे हों बड़े नाप तोल के बात करतें बड़े हिसाब से बात करते हैं और इसका मतलब है 1994 के इंडियन पर्लिमेंट के रेजिलुशन है रिकार्डिंग पाकिस्तान उक्यूपाइट कश्मीर अंगिलिगट बाल्टस्तान सर यह चीज़े ऑन रिकार्ड है हमारी और ऐसी कोई हम साज़िश नहीं कर रहे हैं इंटरनेट पे वीडियोज हैं आप एक बात बताइए अब ऑन malt मेरे लिए कहते हैं पाकिस्तान आप इन वाले कि यह साज़िश कर पाइमें मैंने कान सी साज़िश करी मैं टो खुल के कह रहा हूं कि मैं चाहता हूं और मैं महनत कर रहा हूं कि तुम्हारे मुल्के पुर्ण के बोल रहे हैं तीन सुसफ़तर पैफिते से अटना है पीजेपी के आप कहते हैं कि जो action plan है जिसका आप भी हिसा हैं और वो सारे के सारे हिसाब लेने में फिरस बना रहे हैं आप भी उन में शामिल हैं और आप कहते हैं कि पाकिसान का economic collapse होगा और भारत इसमें दुनिया को convince करेगा आप कहरे हैं कि पाकिसान में जो terrorism हुई पाकिसान से जो terrorism फू अपना जो एकनामिक स्ट्रक्चर है, वो बारत के किसी इंटर्फेरिंस के बगैर ही इतना वीक, इतना वेग, और इतना वो स्टुपिड है, सैडली, कि वो तो खुद ही कुलाइपस अलमोस हुए हुए हैं, तो आपको ये बलेम लेने की, या जिमादारी लेने की, कोई भी शब्द कह लीजिए, या जो टेररिजम के साथ जुड़ी हुई एक्टिवटीज हैं, पूरी दुनिया वो जानता है, तो आपको ये करने की क्या जूर होगी है, और मैं आपको बताता हुए है, इसके पहले कि वो लाहूर के अंकर फिर से साजिश साजिश उनका फेवरिट वर्ड यूज करेंगे, एक मुझे लगता है पाकिस्तान में टीवी चैनल कोल देना चीज़ है, साजिश टीवी, जिसमें दिन भर आप कॉंस्परिसी में लोग हैं, New Zealand, Australia, and all of us are pooling in money, sir. अगर मेरी उकात पांचलाक रुपे इंडियन के तो मैं पांचलाक रुपे इंडियन दे रहा हूँ, किसी की उकात कितनी हो, इतनी दे ला है, ठीक है, sir. And we are totally focused towards this thing, मैं जादा चीज़े नहीं बोल सकता, लेकिन एक बात तो तो है, sir, कि अब हम लोग, जितने भी इंडियन्स हैं, सरकार अपनी जगे जो कर रही है, कर रही है, sir. हमारा खुद का इतना वेट है, sir. हमारे खुद के, sir, top companies में, इनको, sir, इनको बड़ी-बड़ी companies में नौक नी मिलना मुश्किल हो जाएगी, इनको. ये मूँ छुपाते फिरेंगे के जरीए, हमारे लिए मुश्किलात खड़ी करेगा, मगर आप तो ये बातें खुल के कह रहे हैं, और कह रहे हैं कि ये facts की basis पर होगी, वो कहते हैं का already भारत की काम कर रहा है, तो फिर इस तरह क्या जो आपकी statement है, वो पाकिस्तान की जो statements हैं, उनको एक तरह से endorse नहीं करती पाकिस्तानी इस मामले में गलत नहीं कह रहे हैं, हम तो पीछे पड़ गए हैं पाकिस्तान की सर, इसमें देखिए, फिर वो कहेंगे साजिश कर रहा है, साजिश नहीं कर रहा है, मैं खुल के बोल रहा हूँ, पाकिस्तान का ढोल बजाना है सर, लेकिन जो इनोसेंट पाकि जो झालिए वी नहीं करें से हम उसको नहीं नहीं हम उसक कोई लेना देना नहीं है रहो तो नहीं हम ंतपरा पिरी मंदर्दी यह वह дома हिसल seskr वो सिंगwegenktor भोड़े शог करदने शर्मा गातंपर ओंसे ह नहीं हमारे लिदारी हम अटो यह आधी पीजानी इसे अट्रुमाइ रह इस्ट इसम अग्राइसेट हरा शुवारे विच्ट आप टो लोगों ने अपना गुरूब बना आप लोगोग भना पीचेब बना अप्र हम लोग लोग विच्ट बना इसा नहीं है कि मारी कोई ऑनाजिजाशने कोई सीखर टाइब की ऐसे कुछ नहीं है but we are loosely connected with each other and we have got one aim to hold Pakistan to account for all the sins that they have visited upon this world especially India they will be held to account sir. दूसरी चीज़ आपने बोला कि पाकिस्ता इंडिया कर रहा है इंडिया क्यों ना करे सर एक बाद पूछता हूं ताहर सर अगर आप ठीक समझे जवाब दे ना इंडिया क्यों ना करें इंडिया क्यों ना करें बई आप जब करते हैं वो ठीक है आप जो कश्मीर बे करते हैं तो आप कहते हैं कि आजादी और हुरियत पसंद लोग हैं है ना आप खालिस्तान के नक्षे बनाते हैं और जब हम जवाबी कारवाई करते हैं तब आपको रोन रहे हैं। आपने जो करा है हमारे मुल्क में अगर आपके मुल्क में उसका one tenth होगे आपकी चीखे निकल गहीं। अभी तो game शुरू हुआ है। क्यों पारिशान हो रहे हैं तुन है। क्यों पारिशान हो रहे हैं। मैं डिरेक्टी बात करें। एक लुटक गार्प्स की सर औ अब लोग खुद रितने सक्षाम है कि हम कर लें अफगानिस्तान में सूरतियाल है पाकिस्तान की चीखें ने कर दें कि लोग हमसे बात क्यों नहीं कर दें ठीक है इनकी तालिबान से कशिदगी होगी तहरी के तालिबान पाकिस्तान इनको टीटी भी ठोगेगा सर्थ बुरी तरीके से आपने कहा कि बलोच और जो पश्टून है उनकी भी अगर मदद की जूट पड़ी तो करेंगे मगर बलोच और पश्टून तो कहते हैं कि भारत की तरफ से कहा जाता है प्रामिनिस्ट अनिदा मूदी ने भी कुछ साल पहले लाल किला के तकरीब में कह दिया था लेकिन वो कहते हैं कि हमें उस वजज़ा से हमारे उपर ज्यादा अजाब आता है मुझे कुछ बलोच लीडर्स ने मेजर सब यहां तक कहा कि कहीं आपके किसी शो में कहा गया कि हम बलोच साथियों की मदद करेंगे तो पाकिस्तान की इस्टेवलिश्मेंट ने बलोचों को जाकर पकड़ लिया और ये कहा कि मेजर गोरवारिया ने ये कहा है अच्छा बलोच बेचैरे या पश्टून आज ही की प्रेस कांफरंस में मुईद यूसफ और फवाद चौदरी ने पीटीम को बहुत एक तरह से लितारा है और कहा है कि पीटीम को भारत की तरह मदद होती है हाला कि पीटीम कहते हैं हमें तो अपने राइट्स चाहिए आपका नाम वाज़ तोर पर आता है और वो कहते हैं कि मदद हमें मिलती नहीं कोई साथ हमारा होता नहीं लेकिन हम हमारे बारे में कह दिया जाता है इस नेरेटिव को कैसे लेंगे आप देखिये मैं मदद से क्या समझता हूं सर एक और हम आज भी मैं परस्नल कैसे मदद कर रहा हूं सर अगर कोई बलोज बच्चा है ठीक है सर, fund is education ठीक है सर, उसका education fund करो कोई terrorism करने की जरूत नहीं सर वाइलन्स की बात ही नहीं है सवाल नहीं उठता वाइलन्स का क्यों हम हम में और पाकिस्तान में क्या फ़र्क रहे जाएगा अगर हम भी वही करते रहें और हमने भी यहाँ पर तंदी उन्सीमें को तुछ करते हैं, पाकिस्थान को पर रपहाई नहीं लगीगी। पाकिस्तान क्या जां सनुफ भखाय। याव Anthester सी वियरा एक दिनेधा पेखें पाकिस्थान आको माते हैं। पैसा बोलता है इस दुनिया में, बात वो नहीं है, लेकर हमें वो काम नहीं करना, आप इस बालोज बच्चे है सर्फ, उसका एजुकेशन फंड करिए और बलोज बच्चे को बताईए, कि आपके माबाब के साथ, आपकी कौउम के साथ क्या बुरा करना है पाकिस्तान नहीं राइट सर, that child will speak out against Pakistan, वो बड़ा होगा ना, वो पाकिस्तान के खिलाब होलेगा, और बलोचों में इतनी नफरत है, हमारी सरकार की तो कमिया है, हमारी सरकार की कमी है, कि हमारी सरकार खुले तौर पे या वैसे भी छुपके भी बलोचों का सपोर्ट नहीं करती, यह गलत करती इंडियन गर्मेंट और गलत करती है, यह इतने सालों से, अगर मेरा बस होता सर, अगर मैं, मतलब छोटा मूँ बड़ी बात कर रहा हूं, मैं बहुत छोटा आदमी हूं सर, मेरी इतनी अरकात नहीं है, लेकिन अगर मेरे हाथ में इक्तिजार होता हिंदूस्तान में, मेरे ह चिएम, हम लोगों ने किया तिबतिव के साथ नहीं करा, किया टिबिटन ग़ंट एग्साइल नहीं है यहाँ पर धरमशाला में, इंडिया में, अगर टिबिटन गवंट इन एक्साइल है तो वाइन आट बलुचस्तान को, हम ने तो चीन के खिलाफ पंगा ले लिया था, स कि क्या उकात है थोड़्टा फाकिस्तान से बिलांद वर इतना था क्या हुञए मेरे अपनी अपनी उकात के हिसाब से ध्क्या देते है मेरी आउकात किया है कि अगर मेरी ये आउकात है मैं अगर वर्ड यूज कर रहा हूं सपना मैं को स्पेसिफिक्स नहीं दे रहा है यहां पे जो देने थे मैंने पहले दे दिया अगर मेरी आउकात है कि बलोज बच्छे का एजूकेशन फंड करूँ तो मैं बलोज बच्चे का एडूकेशन फांड करूंगा, ठीक है सर, अगर मुझे ऐसा लगता है, कि मैं पाकिस्तान के खिलाफ आर्टिकल्स लिखूंगा, ये वेडियोस बनाऊंगा, उससे पाकिस्तान को डैमेज होगा, तो मैं वो काम करूँगा, अगर मुझे लगता है, कि मैं सोशल मीडिया से डमेज कर सकता हूं तो मैं सोशल मेरी इतने होकात है people मैं अपने होकात के हिसाब से करूंगा मैं आए होकात से बढ़कर नहीं करूंगा। लेकिन कई understandable हैं जिनकी मेजरः गौरवारिया से यशर। जब हम सब मिलके धक्का देंगे तो दीवार गिरेगी जरूर गिरेगी अब एक चोटी सी बात हुई कि इंगलंड ने पाकिस्तान से ट्रैवलिंग को एक तरह से अभी तक बेहन ही रखा हुआ है उसका कारण वो यह बताते हैं कि हमारे पास पाकिसान की कोविड नाइनटीन की टेस्टिंग की जो है टेपविलिटीज वो ठीक से नहीं आते है उसके रिजल्ट्स तो हम भारत को तो परमिशन देंगे पाकिसान को नहीं देंगे और पाकिसान की मिनिस्टर शीरी मजारी ने कहा कि इस वकी जो बरतानिया की सरकार है वो इंडो फाइल है तो आप लॉबिंग की बात कर रहे हैं बाहर दुनिया में बैठे हुए पाकिसान के खलाफ तो वो ज़रा से इस इंगलेंड के एक्शन पे उन्होंने इंगलेंड की हकूमत के लटे ले रहे हैं और कहा कि वो इंडो फाइल हैं कैसे देखते हैं जो भी पड़ा नीचात को भी होना चाहिए है इंडो फाइल होना तर अच्छी बात है भारत से मॉबबध कहरी है वो लोग अकल मन्द है इसलिए अनडोफाइल है आपने कभी पाकिस्तान फाइल वर्ड सुना है सर पर कोई है वर्ड को बात लोग पसंद करते हैं इंडोस् पाकिस्तानी चले जाएंगे वांपे, ऐसी बात है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं सर, वो जाके करेंगे कैलंडन में, वही उन्होंने बात करनी है, सर्तन से जुदा, किसी को चाकू मर दिया 7-11 में, यह यह ड्रामा करना है वांपे, तो जाना क्यों है, छोड़ो, वही पाकिस्तान ने क्यों नहीं कमाई है, पाकिस्तान ने क्यों नहीं कमाई है? क्या करते हैं वहाँ पर वहाँ पर जाके सिखों की लड़कीं के साथ गुरुमिंग गांग्स वनाते हैं उनका पूरा जो हाफ अफ दी अंडर वर्ड फॉल फॉल पाकिस्तानी इस पाकिस्तानी किया है आप एक फेमस पाकिस्तानी बताई है सब्सक्राइब उनका रिटियूमारी बहुत हजार अलोगों को वो दिया सब्सक्राइब लेंग अर्वाड डॉलर हर साल हम लोग भी खर्च करते लंडन के पाकिस्तानी क्या करते हैं ने यह कहना है कि यह पूरा जो यह मामला है ना पाकिस्तान का कि पर एप किस्तान गा तो हमने कमाया है, हमारी वकात है, लोग हमें पसंद करते हैं, प्यार करते हैं, तो ये इनको बोली कि तोड़ो, जितने मंदिर हैं, मैं आज खुल के बोल रहा हूँ, सर, I am a practicing Hindu, मैंने कभी भेद नहीं करा, सर, मैं जितने मंदिर तोड़ने हैं, तो मैं जितने मंदिर तोड़ने हैं, तोड़ दो, तो मैं जितनों को convert करना करदो, ठीक है, तुमसे पहले बिटा, गौरी भी आए और गजनवी भी आए, आज उनकी कवरें नहीं मिलती, कहीं पे, हिंदोस्तान वैसे का वैसे खड़ा हुआ लेकिन तुमारा एक-एक जरम का हिसाब होगा, ये मत सोचना कि हम माफ करेंगे, वो माफ करने वाला इंडिया खतम होगया सर, वो दफन हो Спर ne वाला इंडिया। जिसमें इंडियेंज कहते थे कोई बात नी, एक गाल दो तो थपड़ मारो तो थो में दूसरा गाल बोला इंडिया नहीं है सर। एक नए हिंडूस्तान ने जर्म लिया है सर। और ये वाला हिंडूस्तान सर् ना भूलता है ना माफ करता है। आपने कहा कि भो माफ करने की और बारे निए, इंडिया नहीं रहा. अब ये ये रिया बारे रहा है. यही बात पाकिसान के पर्राइम इयर्मिनेस्टर् Пामप्रांद खान और इस्टेबलिशमेंट की लोग कहते हैं. हैं और वह इस ढंग में खेते हैं, कि आज के भारत के साथ इसलिए बाचीर नहीं हो पा रहीं कोट अन् कोट वो कहते हैं कि वहां पे हिंदोतवा का फैक्टर बढ़ रहा है कोट अन् कोट वो कहते हैं कि RSS की आइडियोलोजी है लेकिन जो आप कह düşün एकि आज का भारत निया भारत है तो आप इमरान खान या पाकिस्तान की इस्टैबलिश्मेंट का जो इशारा है कि आज के भारत के साथ बार इसलिए नहीं हो सकती कि वो हिंदुतुआ का भारत है तो क्या आप जो आज का भारत है, वो हिंदुतुवा का भारत है, मेरे लिए हिंदुतुवा का भारत तो कोई बुरा भारत नहीं है, वो तो होना चाहिए, उसमें कोई घर्जवाली बात नहीं है, लेकिन वो काउंटर निरेटिव आप कैसे देंगे? सर हमने कभी पाकिस्तान से बोला है कि हम आपसे इसलिए बात नहीं करेंगे क्योंकि आप इसलामिक रिपब्लिक पाकिस्तान है हमने तो कभी नहीं बोला पाकिस्तानियों को और यह तो कबसे इसलामिक रिपब्लिक पाकिस्तान है आपिस्टान में dwa की तुझ तो नीव कैन का नमी करें तो अपर किया है क्वामारा रिलिजंचान सेनलेग्ख ठीक हैं तो हुडी बहुत प्रोब्लम्स है अरेये के हमारी डेमॉक्री सि पर्फेक्ट हुम हम यह नहीं कहरें कि Hindustan में परफेक्ट है, यहां पर दूद्छ शेहिद की नदिया, यहां पर भी गुर्बात है सर, यहां पर भी राइट्स होती है, यहां पर प्रॉब्लम्स है, सब कुछ है यहां पर इंडिया में, ऐसी बात नहीं है, खीक है, लेकिन सबसे बड़ी बात स अपर पाकिस्तानी, जिन्हों ने सारी अपनी अकलियतों को मार दिया, मंदर, चार सो से ज़ादा मंदर तोड़ दिया हाल फिलाल में, ठीक है सर, हजार से ज़ादा, जो कहते हैं कि जो अकलियत थे, माइनौरिटी उनकी लड़कियों का रेप कर दिया, यह उनको कनवर्ट क ऐसा है कि भारत में हिंदुत फैल रहा है, इसलिए हमें दिक्कत है, अरे, तुम तो 74 साल से इसलामिक स्टेट बने वे हो, हमने तो कभी नहीं बोला कि तुमारा जो मजब है, तुमारे मुल्क का वो गलत है, अगर तुमारे मुल्क का गलत मजब नहीं है, तो हमारे मुल्क क सब्सक्राइब करने से कुछ होता नहीं है लेकिन फिर भी पाकिस्तान किस मूह से बोलता है पाकिस्तान बड़ा कहता है कि इंडिया बड़ा सेकलर होता था अब नहीं होता तुम होते कौन हो तुम ने तो सब कुमार माल के खतम करती है जो भी गहर मुसमलान थे सब को मार दिया तुम किस मूह से बोलते हो भई कि इंडिया में प्रॉब्लम है तुम अपने गरेबान में तुम जाक के देखो यह सर इनके मैं बता रहा हूँ यह मुनाफक जो है न यह पूरा पूरा माशरा इनका वैसी हो कि अफ़ानस्तान में तेजी से सूर्टेहाल बदल रही है और जब भी हम बात करते हैं एक हफ़ते के बाद तो लगता है कि बिल्कुल डिफरेंट मनजर नामा है पिछले दोनों लग रहा था कि इतनी सहूलत से तालिबान जो प्रोवेंशिल हैड़कोर्टर्स हैं उन पर क ऐसन पिचे कहा कि तालिबान चाहे वो पाकिसान के हों अफ़ानस्तान के ओं वो भी भारत की सुनेंगे उनको भी आफिर ऊंफर किया जाएगा कि भाई आपको अपने डैम बनाने हैं सड़के चलानी हैं सरकार चलानी हैं तो पैसा तो चाहिए तो कितना कंसरन है और इस प्रदलती सूरते हाल पर आपकी निगाह किस तरह की है देखे सब दो तिन चीज़े हैं जो पाकिस्तान कहते हैं ना कि इन्वेस्मेंट भारत की डूब गई थ्री बिलिन डॉलर्स की अरे सर वो सड़क है ठीक है जिस सड़क पर पहले अफगान सरकार की गाड़ियां चलती थ अँ़ कि नहीन किया है हमने तो सब्सक्राण की डिए ऍवेस्मेंट की निगाहा हुओ इसका अँछी मिलें के लिए अब उते होती तो यहां इसका क्या लशता है अगर तालिबान की सरकार आती है और इसके Op चले जाएं जैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करके कहता है ना वाट गोज आफ माई फादर मेरे वाप के क्या जाता है उसमें क्या है क्या फर्रक पड़ता है सरी ठीक है हमने तो वहां पर जो पैसा डालना था हमने डाल दिया ठीक है जो मुझे लगता है सर कि पाकिस्तान के आर्मी के जो आफसर्स बूट तीवी में आते है ना मुझे लगता है कि पता नहीं है पड़ाई लिखा ही का माहौल नहीं है वहां पर एनकी बड़ी ट्रैक्टिकल किसम की थेंकिंग्ए है सर्ग जो लोग आते हैं मैं टेलेविजन प से रोका गया है या वो इसी पॉलिटिक्स में पड़ गए कि इसका तक्ता पलट कैसे करें और इक्तिदार में कैसे भागते यू नो प्रेजिदेशल पैलस में चले जाए या तो यही सोचते रह गई है इन्होंने कभी कुछ करा नहीं अब देखे चोटी सी बात है अगर ताल बार होगा तो लोग कहां जाएंगे सर एरान में तो जाएंगे नहीं लोग वो जाएंगे पाकिस्तान में यह पाकिस्तानी मुझे बात समझ में आती इतनी खुशिया मना रहे है तालिवान एडवांस कर रहा है तो तुमारे लिए मौत का पैगाम है क्योंकि फिर दस- सर उसको तो यह आता है ना सर ट्रिकर दमाना उसको तो और कोई काम आता है नहीं फिर इसमें कोई सूरत हाल नहीं है सर कोई सूरत हाल नहीं है अफगानिस्तान में कुछ हो जाए मैं बता रहा हूं जिसमें पाकिस्तान जीते पाकिस्तान यह चाहता है ना पाकिस्तान की अगर तालिबान को जिसको कहते हैं कि हटा दिया गया विलकुल वहां से तो फिर स्टेटिस को चला जाएगा जहां पर इंडिया थी वहां पर अफगानिस्तान में फिर यह मार खाएंगे और तीसरी चीज़ ना कोई जीत ना कोई हार यह मामला चलता रहेगा खटपट और एक और आखरी बात से एक बात बता हूं अगर तालिबान पूरे अफगानिस्तान पर काविज हो जाता है ठीक वो तो डियूरन लाइन मानते नहीं है सर आपको क्या यह नहीं लगता है कि पश्टून ताहवस मूवमेंट के कुछ रिष्टदार तालिबान में भी होंगे वो प पाकिस्तान को जहर पीना पड़ेगा सर यह धीमा जहर है तेज से काम करेगा पाकिस्तान को कब इनके पूरे बॉड़ी में जहर पहलेगा कल पहलेगा आज वो जहर पहलना है यह पाकिस्तान को चूज करना है सर कि कि कितने जंदी पहलेगा कितनी देर से पहलेगा देकर डि India people make the mistake of thinking that Taliban is a homogenous unit, it is not a homogenous unit, it is not like a professional army It's a consortium of warlords, if I can say If I can use this word consortium, it's like a collection of warlords They have a loosely-knit loyalty, tribal loyalties You know, Achaqzai is different, Yusuf is different, Afridi is different Orakzai is different, any different clan, anything These are all different These are the same These are the same These are the same Taliban, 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 they have made so much strategic depth These are strategic depth These are strategic depth They have their own country Afghanistan and Kashmir They have their own country They didn't have so wisdom They have to give the people this They have to give the children They have to give the elders We have to give the elders They have to give the elders One word, I want to explain Honestly, when they were free They were free Everyone was free It was free We are free We are free One place One place I want to give the talent One place One place One place Of Pakistan One place One place Only people Only money They are freely They are being free Why? They are the obsession शर्मीर के साथ our session है सिर इनका जो अफगानिस्तान के साथ our session है इस मुलक का बड़ा ल्रक बरिया इं लोगों इस्राइल के साथ अब यह कहते हैं सिर कि आफ उइस्टान में हो रहा है 腳 पाकतान के कि Beij मिलव शरी इस्राइल कर आगए बीच maximum PhDs वो लोग निकालते हैं, patents उनके पास दुनिया वर के हैं, intellectual property rights के उनके पास दुनिया वर की चीज़े हैं, they have the best universities in the world, they have the best scientists in the world, वो यह कहते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ साज़िश करेंगे, वो क्यों करेंगे सर, लेकिन है उनका mindset ऐसा, so let it be, क्या कर सकते हैं? बहुत बहुत शुक्रिया, major gauraur, रिया सहब, आपने खुल के बाते ही की, अस्पे ममूल, और आज आपने सिर्फ हमें प्रडिक्शन ही नहीं दी, बलके आपने बताया है, कि आने वाले 6 महिनों में, क्या कुछ होगा, और क्या कुछ हो सकता है, बहुत बहुत नाले बात, thank you sir दोस्तों आशा करता हूँ, कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा, और इस वीडियो में, आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा, और वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो ऐसी knowledgeable और interesting वीडियो देखने के लिए, हमसे जुड़ें, और अगर आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं, और अगली वीडियो तक आप अपना ख्याल रखिए, जल मिलेंगे, जै हिंद, जै भाहरत!